Interview देते देते थक चुके हैं और हमसे ये कहा जाता है कि अब इंटरव्यू हो गया कंप्लीट, तो अपने लिए कुछ क्वेश्चंस रखो जो कि आप इंटरव्यूअर से पूछ सको। कितना हॉरिबल है ना कि पूरा इंटरव्यू दिया, इतने नर्वस थे, अब यही काम उल्टा हमें उससे करना है। हॉरिबल भी और थोड़ा एक्साइटिंग भी है क्योंकि अब हम उसकी चेयर पे बैठे हैं। अब हम पूछेंगे HR से या इंटरव्यूअर से कुछ क्वेश्चंस, लेकिन किस टाइप के क्वेश्चंस पूछने होंगे ये सोचना तो बनता है, क्योंकि ऐसे ही कुछ भी पूछ लेंगे तो जितना इंटरव्यू दिया है वो सब गड़बड़ हो जाएगा, राइट। सो अगर यही सोच रहे हैं तो सही आए हैं मेरे चैनल पे। Hello everyone, this is Sugandha and you are watching ready to get update and welcome back to my channel. और आज हम डिस्कस करने वाले हैं 5 क्वेश्चंस। यस, 5 ऐसे क्वेश्चंस जो कि हम इंटरव्यूअर से पूछ सकते हैं। बहुत हुआ इंटरव्यू, अब हम पूछेंगे इंटरव्यूअर से क्वेश्चंस। लेकिन उससे पहले एक चीज तो बनती है कि चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वो जो क्यूट सा बेल आइकन है उसको हिट कर दीजिए, because ऐसे वीडियोस आप तक आते रहेंगे जो आप रिक्वेस्ट करेंगे, आपको मिलेंगे वो नोटिफिकेशन फीड में, क्योंकि आप कमेंट बॉक्स में रिक्वेस्ट करने वाले हैं मुझसे कोई भी सेशन। ओके, आप चेक कर सकते हैं प्लेलिस्ट, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं, जिस टाइप के सेशंस मैं देती हूँ वहां से आप कुछ भी मुझसे डिमांड कर सकते हैं, राइट। सो चलिए, ये सारे जो सेशंस हैं ये कहीं ना कहीं रिक्वेस्टेड सेशंस हैं, मेरी अपनी मर्जी से नहीं है कोई भी। ओके, किसी ना किसी पोस्ट पे, किसी ना किसी वीडियो पे किसी ना किसी ने इसको रिक्वेस्ट किया है तभी ये सेशंस आ रहे हैं। ओके, सो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं और पहले ये देखते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चंस हम पूछ सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन ड्राफ्ट करना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है कि किस टाइप के पूछने हैं हमें। ओके, उसके बाद आप एक्सप्लोर भी कर सकते हैं इस टाइप के। मैं आपको दूंगी 5 क्वेश्चंस, लेकिन टाइप बताती हूँ पहले कैसे। हमें इस तरीके की चीजें इंटरव्यू से पूछनी होंगी जो उसको कनेक्शन फील हो। लाइक कनेक्शन कैसा, मतलब आप इंटरेस्टेड हैं ऑर्गेनाइजेशन में, आप इंटरेस्टेड हैं इस ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट बनने में, ऑर्गेनाइजेशन की कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो उन्हें समझने में, उन्हें कंट्रीब्यूट करने में, राइट। और आप अपने रोल में भी इंटरेस्टेड हैं, इसीलिए आप इंटरव्यूअर से ये पूछना चाहते हैं कि भाई ये रोल कैसा है, क्या चैलेंजेस हैं, क्या यहाँ पे हर्डल्स आएंगे, मैं किसे रिपोर्ट करूंगा, राइट। इस तरीके के कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं। तो अब देख लेते हैं कुछ क्वेश्चंस। और सबसे पहला क्वेश्चन हो सकता है how do you describe the company's culture. मतलब आप HR से, आप इंटरव्यूअर से पूछ सकते हैं कि भाई ये कंपनी का कल्चर कैसा है। Now interviewer या फिर HR बहुत खुश होगा इस क्वेश्चन से, because आप उस कल्चर में अपने आप को ढालना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप उसका पार्ट बने, इसीलिए आप कल्चर के बारे में पूछ रहे हैं। एंड एवरीबडी वांट्स, जब हम ऑन बोर्डिंग करते हैं, ओरिएंटेशन करते हैं, तो सबसे बड़ी चीज़ जो हमारे लिए होती है, एक HR के लिए होती है और हायरिंग मैनेजर के लिए होती है, वो ये होती है कि जो न्यू एम्प्लॉय आए वो कंपनी के कल्चर से बहुत अच्छे से मिक्सअप हो जाए, उसको समझ पाए, राइट। सो अगर इंटरव्यूअर से ये क्वेश्चन पूछ रहा है एक कैंडिडेट पहले ही दिन कि भाई कंपनी का कल्चर आप कैसे डिस्क्राइब करोगे, क्या चीज़ें हैं, तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत ही एक्साइटिंग है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन रहेगा किसी भी इंटरव्यू से पूछने के लिए, because ये फील आएगी कि यस यही चीज़ तो है जो हम चाहते हैं, हम ये कनेक्शन चाहते हैं एक कैंडिडेट का, एक एम्प्लॉय का, एक न्यू एम्प्लॉय का हमारी ऑर्गेनाइजेशन से, राइट। सो मैं यहाँ पे आपको मीनिंग भी बताती जा रही हूँ एक एक क्वेश्चन के कि किस क्वेश्चन का मीनिंग क्या होगा। ओके, सो अब आ जाते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन हो सकता है what do you personally like the most about working with this organization. मतलब हम अगेन यही इंटरव्यूअर से पूछ रहे हैं, HR से पूछ रहे हैं कि भाई इस ऑर्गेनाइजेशन में क्या ऐसा अच्छा है जो आप पर्सनली लाइक करते हैं। ओके, सो अगेन ये बहुत बड़ा स्कोप है इंटरव्यूअर के पास, HR के पास, कि वो ये बताएं कि यहाँ की पॉजिटिव चीज़ें क्या है कंपनी की, और इससे कैंडिडेट, एक जॉब सीकर, एक इंटरव्यूई भी बहुत कुछ सीख सकता है कि भाई ये चीज़ें तो पॉजिटिव हैं जो मुझे इंटरव्यू में बताई गई हैं। ओके, सो ये एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो सकता है what are the biggest challenges this organization is facing and how can I help, right. मेरा प्रोफाइल कैसे हेल्प कर सकता है, ये ऑर्गेनाइजेशन जो है ये कैसे डील कर रही है, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या चैलेंजेस अभी आ रहे हैं और मेरा प्रोफाइल इसमें कैसे कंट्रीब्यूट कर सकता है। ओके, ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि आप कंसर्न्ड हैं कंपनी के लिए, आप अभी से पूछ रहे हैं कि क्या यहाँ पे प्रॉब्लम्स हैं, ऐसी क्या प्रॉब्लम्स है। बहुत सारे एम्प्लॉयज जानना ही नहीं चाहते, वो चाहते हैं भाई मुझे तो सेफ सिक्योर्ड सा प्रोफाइल मिल जाए, मैं अपना आराम से बैठे रहूँ, कंपनी में जो होता रहे होता रहे। ओके, <laughs> सो ये वाला अप्रोच नहीं वर्क करता। अगर आप ये पूछ रहे हैं इसका मतलब आप कंसर्न हैं। ओके, उसके बाद आप पूछ सकते हैं what's the most challenging aspect of the job, मतलब आपको जिस प्रोफाइल के लिए हायर किया गया है उसका मोस्ट चैलेंजिंग एस्पेक्ट क्या है। अभी लास्ट क्वेश्चन में हम पूछ रहे थे कि भाई क्या चैलेंजेस कंपनी फेस कर रही है, यहाँ हम बात कर रहे हैं जो job प्रोफाइल हमारा है उसका क्या चैलेंजिंग एस्पेक्ट है। ओके, इससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा जानने को मिलेगा अपने job प्रोफाइल के बारे में भी कि भाई कुछ टारगेट्स हैं, कुछ कस्टमर्स हैं, किस तरीके की प्रॉब्लम्स हैं। ओके, कंपनी में किस तरीके की प्रॉब्लम्स हैं जिसके लिए हमें हायर किया जा रहा है, मेरे इस job प्रोफाइल में किस तरीके के चैलेंजेस आएंगे मेरे लिए। ओके, सो इनसे हमें बहुत सारी चीज़ें वो जानने को मिलेंगी जो हमें आगे वर्क के लिए भी हेल्प करेंगी, राइट। सो ये क्वेश्चंस हो गए। फिफ्थ क्वेश्चन एक और आप पूछ सकते हैं, who would I be reporting in the role, मैं किसको रिपोर्ट करने वाला हूँ, राइट। आप इसको ड्राफ्ट कैसे भी कर सकते हैं, कोई और भी सेंटेंसेस यूज कर सकते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। एक क्वेश्चन को पूछने के बहुत सारे वेज होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं बताऊं आपको ज़्यादा से ज़्यादा किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ओके, सो मैं उस पर भी एक सेशन बना दूंगी, मतलब WH family के जो क्वेश्चन हैं उनको हम कैसे पुट अप कर सकते हैं ऑर्गेनाइजेशंस में भी और कैसे भी। I hope so आप WH family समझ रहे होंगे, जो भी what, where, how ऐसे क्वेश्चंस होते हैं वो कैसे पूछे जाते हैं। ओके, सो ये कुछ 5 टाइप के क्वेश्चंस हैं। अब ये पांचों क्वेश्चंस ऐसा नहीं है कि आप प्रिपेयर करके जाएं सारे पूछ लें, ओके। इसमें से आप 2-3 क्वेश्चन कोई भी पुटअप कर सकते हैं। ऐसा नहीं होता कि आपको बहुत सारे आप इकट्ठे कर लें, 5 क्वेश्चन ये हो गए और भी कहीं से सुने, 5-10 क्वेश्चन आपने इकट्ठे कर लिए। जब इंटरव्यू खत्म हो रहा है तो उसने पूछा एनी क्वेश्चंस, तो आपने बाढ़ लगा दी क्वेश्चंस की। <laughs> ये नहीं करना है, ओके। आपको ऐसे स्पेसिफिक क्वेश्चंस पूछने हैं उस वक्त। अगर इनमें से किसी क्वेश्चन का आंसर आपको पहले मिल चुका है इंटरव्यू में डिस्कशन के टाइम ही, तो आपको पुटअप नहीं करने हैं, ओके। सो आप चूज कर सकते हैं जो क्वेश्चंस आपको इसमें ठीक लगे उनको ज़रूर पूछिए। मेरी तरफ से डन है। और कुछ भी इसमें डाउट है, किसी क्वेश्चन का आंसर जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हेल्पफुल होगा तो भी ज़रूर बताएं, ओके। डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करते रहें because बहुत सारे सेशंस हैं जो आपके काम के हैं उसमें, ओके। नहीं है तो इग्नोर करके आगे भी बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए all the very best, stay happy, stay safe, thanks for watching, bye bye.